नमस्कार दोस्तों, study Bharat यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम शुरू करेंगे UGC NTA NET paper one का पाठ नंबर चालीस, जिसका नाम है कक्षा संचार की विशेषताएं। तो फ्रेंड्स, ये शिक्षण योग्यता का बहुत ही महत्वपूर्ण पाठ है, तो इसको आप video को पूरा अंत तक देखें। अगर video अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन दबाइए ताकि आने वाली हर video की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तो फ्रेंड्स, आप हमारा TELEGRAM CHANNEL भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके ऊपर आपको डेली का video लिंक मिलेगा, तो आपको video ढूंढना नहीं पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, आप डेली बस टेलीग्राम पे ऊपर जो video लिंक है उसको फॉलो कीजिए। अगर आपको पेपर वन का स्टडी मटेरियल चाहिए, इसकी कॉस्ट है बारह सौ रुपये। तो ये आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में मिलेगा। तो ये आपको कंप्लीट और अपडेटेड सिलेबस मिलेगा। इसके बाद आपको कोई भी बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। UGC NET paper one का स्टडी मटेरियल जो है वो PDF में भी अवेलेबल है, जिसकी कॉस्ट है फोर नाइन्टी फाइव रुपीज़। ये फुल कोर्स है। अगर आपको विदाउट मैथ और रीजनिंग चाहिए, इसकी कॉस्ट है थ्री फिफ्टी रुपीज़। ये भी हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। तो अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं, इसकी कॉस्ट है दो सौ रुपये। तो फ्रेंड्स, इसमें आपको डेली लिंक तो देंगे, साथ में PDF देंगे। अगर आप TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन करोगे हमारा तो वो बिल्कुल फ्री है, उसमें आपको अकेला video लिंक मिलेगा। अगर आप टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं तो इसकी ज्वाइनिंग फ़ीस है टू हंड्रेड। तो इसमें आपको video लिंक भी मिलेगा, साथ में उसका PDF भी मिलेगा। आपको अपनी सारी जानकारी, पूरा अपना पूरा एड्रेस हमें इस नंबर के ऊपर सेंड करना है। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं, तो आप हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। बाकी की जानकारी आपको यहाँ पे दे दी जाएगी। तो चलिए फ्रेंड, नमस्कार दोस्तों, आज हम करेंगे कक्षा संचार की विशेषताएं। इससे पहले हमने किया था कक्षा संचार। तो फ्रेंड्स, कक्षा संचार वह है जिसमें एक शिक्षक छात्रों को पढ़ाने में जिस माध्यम का, जिस तकनीकों का इस्तेमाल करता है उसे कक्षा संचार कहा जाता है। संचार का मतलब है कि जब हम अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं, जिस माध्यम से करते हैं उसे संचार कहा जाता जा सकता है। ठीक है, यही कक्षा संचार एक शिक्षक छात्रों को पढ़ाने के लिए कक्षा के अंदर करता है, जिसे कक्षा संचार कहा जाता है। तो इसकी विशेषताएं जानते हैं क्या है। देखिए, व्यवहार स्पष्ट है। व्यवहार स्पष्ट होना चाहिए। व्यवहार स्पष्ट का क्या मतलब है कि जब छात्र जब पढ़ता है क्लास में, जब शिक्षक छात्र को पढ़ाता है तो व्यवहार स्पष्ट होते हैं कि जिस सब्जेक्ट के लिए, जिस विषय को जो पढ़ रहे हैं वो क्या है, किससे संबंधित है, कैसे कैसे उसको करना है। ठीक है, उस हिसाब से मूल्यांकन अपेक्षा स्पष्ट है। मूल्यांकन अपेक्षा क्या है कि जैसे शिक्षक जो छात्रों को पढ़ाता है, छात्रों को कितना समझ में आया, कितना समझ में नहीं आया, वो होता है मूल्यांकन। जैसे मान के चले कि शिक्षक ने छात्रों को पढ़ा दिया, तो जब एग्ज़ाम हुआ, जब परीक्षा हुई, उसमें कई बच्चे फेल हो गए, तो उसमें क्या पता चला कि जो मूल्यांकन है, जो शिक्षा का किया गया है, उसमें यह पाया गया कि शिक्षक ने बच्चों को अच्छा नहीं पढ़ाया। तब सारे बच्चे जब पास हो जाए तो उसमें माना जाता है कि जो शिक्षक ने बच्चों को बहुत अच्छे से करवा दिया। तो कक्षा संचार, तीसरा पॉइंट है कक्षा संचार जो छात्र केंद्रित है। तो फ्रेंड्स, कक्षा संचार हमेशा ही छात्र केंद्रित होता है। छात्रों को जो अच्छा लगता है, छात्रों के अकॉर्डिंग, ठीक है, सब कुछ क्लास में पढ़ाया जाता है। शिक्षक को ये मालूम होना चाहिए कि छात्रों को कौन कौन सी ज़रूरत है, उनको कैसे पढ़ाया जाए, ठीक है, इसलिए वो छात्र केंद्रित होता है। मतलब कि जिस हिसाब से छात्रों को समझ में आता है, जिस भाषा में, जिस माध्यम से समझ में आता है, उसके ऊपर जोर दिया जाता है। निर्देश विविध है। देखिए, निर्देश पढ़ाने में निर्देश बहुत ज़्यादा काम में आते हैं। किस सब्जेक्ट को कैसे पढ़ाना है, किस हिसाब से पढ़ाना है, तो कितने समय पढ़ाना है, वो तो निर्देश होते हैं। पारस्परिक संचार कक्षा में माना जाता है। देखिए, पारस्परिक संचार क्या है कि जैसे शिक्षक बच्चों को पढ़ाते हैं वो पारस्परिक संचार है। जैसे शिक्षक ने बच्चों को कुछ पढ़ाया, बच्चों ने अगर कुछ प्रश्न उत्तर करना है तो वो अपने शिक्षक से वो कर सकता है। यानी कि आमने सामने जो संचार होता है उसे पारस्परिक संचार कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि जब शिक्षक बच्चों को पढ़ाता है तो बच्चों को कुछ ना समझ आने पर वो शिक्षक से सवाल जो है वो कर सकते हैं। अब देखिए, कक्षा कक्ष, कक्ष संचार के कानून का सिद्धांत, यानी कि जो कक्षा कक्ष जो क्लासरूम है उसमें जो संचार है उसका सिद्धांत, उसके नियम का क्या सिद्धांत है। अब देखिए, शिक्षक और छात्र दोनों के लिए पहले जानेंगे शिक्षक के लिए क्या है। देखिए, कक्षा कक्ष में जो संचार के जो नियम का सिद्धांत है, पहला शिक्षक के लिए है। इसमें क्या है कि शिक्षक को पता होना चाहिए कि वे क्या सिखा रहे हैं। शिक्षक के लिए सबसे सबसे बड़ी बात यह है कि वो उन्हें पता होना चाहिए कि वो बच्चों को क्या सिखा रहे हैं, तो वो उनके कितने काम में आना चाहिए। छात्रों को रुचि के साथ ध्यान देना चाहिए। शिक्षक को ऐसा पढ़ाना चाहिए जिसमें छात्र जो है वो रुचि के साथ ध्यान दे कि ताकि उनको जो शिक्षक पढ़ा रहा है वो उनको अच्छे से समझ में आ जाए। शिक्षक और शिक्षार्थी को सामान्य भाषा का उपयोग करना चाहिए, यानी कि जो शिक्षक है उसको सामान्य भाषा का उपयोग करना चाहिए बच्चों को पढ़ाने के लिए, क्योंकि ऐसा होता है कि जैसे वो सामान्य भाषा का उपयोग करेगा, जैसे बच्चों को हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम या जिस मीडियम में भी समझ है उसको उस विषय में ही, उसमें, उस भाषा में ही समझाना चाहिए जिससे बच्चे आसानी से सीख जाएँ। सिखाए गए सत, सिखाए गए नए सत्य को ज्ञात के माध्यम से समझाया जा, समझाया जाना चाहिए। यानी कि जो समझाया, जो सिखाया गया जो नया सत्य है, यानी कि जो नई चीज़ सिखाई जा रही है वो उसे ज्ञात के माध्यम से उसे बताना चाहिए कि इसे याद कैसे करना है। मान के चलिए शिक्षक ने कोई नई चीज़ पढ़ाई है क्लास में, उसको याद कैसे रखना है, वो किस माध्यम से रखना है, तो उसे शिक्षक को बताना चाहिए। शिक्षक को सीखने के लिए कारण, कारणों के साथ छात्रों को प्रेरित करना चाहिए। देखो, शिक्षक को जो सीखने के लिए, यानी कि जो छात्रों को जो सिखाने के लिए, ठीक है, इसमें क्या है कि जब शिक्षक जो छात्रों को सीखने के लिए प्रेरणा देता है उसे प्रेरित करना चाहिए। उसे साथ साथ में एग्जाम्पल देनी चाहिए, बताना चाहिए कि आप अगर ये सीख लोगे तो आप ये बन पाओगे, आप ऐसे बन पाओगे। यानी कि छात्रों के लिए, छात्रों को क्या करना चाहिए, प्रेरित करना चाहिए सीखने के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, छात्रों को नए सत्य के बारे में सोचना चाहिए। जब तक वे नए सत्य को समझ नहीं पाते तो नया सत्य का आदत, नई कौशल बन जाता है। देखिए, छात्र को नए सत्य के बारे में जानने, नए सत्य या देखिए छात्र जो पहले कुछ सीखते थे, है ना, अब छात्र कुछ नई चीज़ को सीख रहे हैं तो उसको उन्हें समझना चाहिए कि इसे कैसे पढ़ना है। अब वो उसको करते रहेंगे करते रहेंगे तो उसमें एक उनको एक आदत बन जाएगी और एक कौशल बन जाएगा। अब देखिए कि गणित के सवाल जितने भी मुश्किल क्यों ना हो, अगर उसको करते जाएंगे करते जाएंगे तो उनको वो एक आदत पड़ जाएगी, तो उनका एक कौशल बन जाएगा वो चीज़ करने में। नेक्स्ट है मूल्यांकन। देखिए मूल्यांकन में क्या है, शिक्षण और सीखने का परीक्षण और सिद्ध करने के लिए किया जाता है। मूल्यांकन क्यों किया जाता है कि शिक्षण में, शिक्षण किन के बीच में होता है, छात्र और शिक्षक के बीच में। अब शिक्षक ने छात्रों को कितना सिखाया, बच्चों को कितना समझ में आया, समझ में आया कि नहीं समझ में आया, ये सब कुछ मूल्यांकन में देखा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब बारी आती है छात्रों के लिए। अब जो कक्षा के नियम हैं वो छात्रों के लिए भी ज़रूरी है। शिक्षार्थी का नियम, देखिए शिक्षार्थी का नियम क्या है, संचार सीखें, ना कि सामग्री से आश्रित है, लेकिन ये कितनी अच्छी तरह से सीख गया, सीखा गया है, जो सुन रहे हैं उनके दृष्टिकोण से संवाद कर। देखिए छात्रों के लिए क्या है शिक्षार्थी का नियम, शिक्षार्थी का नियम यह है कि वो संचार सीखे, यानी कि जब शिक्षक क्लास में पढ़ा रहा है तो उनको उसकी बात पर, शिक्षक की बात पर या शिक्षक पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए कि वो किस हिसाब से पढ़ा रहा है, उनके दृष्टिकोण से संवाद करें। यानी कि जब शिक्षक क्लास में पढ़ा रहा है तो उसकी बातों को वो अच्छे से सुने। अगर वो उनकी बातों को, शिक्षक की बातों को एक छात्र सुन रहा है तो अगर उसको कोई डाउट है तो वो तुरंत अपना दृष्टि, उसी दृष्टिकोण से संवाद कर सकता है। तो उससे शिक्षक को भी पता चलता है कि छात्र जो है वो रुचि ले रहे हैं। यानी कि सिंपल सा ये मतलब है कि शिक्षार्थी का नियम यह है कि उनको पढ़ने के लिए रुचि होनी चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, उनको ये नहीं होना चाहिए कि हमने कितनी सामग्री जो पढ़ ली है, उनको ये होना चाहिए कि जो शिक्षक हमें पढ़ा रहा है वो कितना अच्छे तरीके से पढ़ा रहा है या उन्होंने कितनी अच्छी तरीके से सीखा है। कई बार होता है ना कि शिक्षार्थी सीखते हैं, छात्र सोचते हैं कि हाँ हमने इतना ज़्यादा पढ़ लिया, अब ज़्यादा तो पढ़ लिया पर कितना समझ में आया ये भी तो देखना चाहिए ना। यानी कि क्लास में उन्हें अच्छे से अच्छे तरह से सीखना चाहिए, चाहे वो कम पढ़े चाहे वो ज़्यादा पढ़े। उम्मीद का नियम, यह पहचानना सीखे कि आप अपने छात्र या उन लोगों के साथ कैसा अनुभव करते हैं जिनके साथ आप संवाद कर रहे हैं। आप उन्हें अपनी पूर्व निर्धारित सीमाओं के बजाय ईश्वर के दृष्टिकोण से देखेंगे। देखिए उम्मीद का नियम क्या है, इसमें यह जानना होता है कि जो शिक्षक छात्रों को सिखा रहा है तो उसको उम्मीद पूरी होनी चाहिए कि हाँ जो शिक्षक, जो एक शिक्षक ने सिखाया है वो अपने अनुभव से अच्छा ही सिखाया है, यही उनके एग्ज़ाम में काम में आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो उनको ये उम्मीद पूरी होनी चाहिए कि जो हम सीख रहे हैं शिक्षक से वो अच्छी तरह से सीख रहे हैं या शिक्षक अच्छी तरह से सिखा रहा है। आवेदन, नेक्स्ट है आवेदन का नियम। आवेदन का नियम में क्या होगा, ज्ञान के बजाय समय प्रेक्षणित ज्ञान प्रदान करना सीखें। देखिए आवेदन के नियम में क्या है कि ज्ञान के बजाय, मतलब कि आपको जितनी जितनी नॉलेज है उसके बजाय आप समय के अकॉर्डिंग आपको जितनी ज्ञान की ज़रूरत है आप उस उतना ही देखें। ठीक है, यानी कि जब ये मान के चलिए कि आपके पास जैसे समय कम है है ना, तो संवाद जैसे आपने अपने शिक्षक से करना है तो आप उतना पूछिए जितना कि समय के अकॉर्डिंग है, कि ताकि बाकी बच्चों की भी बारी आ सके, टर्न आ सके। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि आप पूछें, शिक्षक और जो छात्र को उतना ही पूछना चाहिए जितना जितना कि समय के अकॉर्डिंग। ठीक है फ्रेंड्स, कि ताकि पूरा लेक्चर उसी सवाल में उसके आंसर में ना निकल जाए। ठीक है, यानी कि पूरे ज्ञान के बजाय क्या है, थोड़ा सा ज्ञान पूछना, संवाद करना जो आपके लिए ज़रूरी है, यानी कि फालतू की चीज़ें इसमें नहीं पूछना। प्रतिधारण का नियम, सबसे अधिक जानकारी के लिए, सबसे कम समय के लिए, सबसे बड़ी अवधारणा के लिए संवाद करने की कला सीखी। देखिए, प्रतिधारण का नियम क्या है कि ज़्यादा जानकारी कम समय में, ज़्यादा जान, कम समय में, कम समय में, कम समय के लिए, अधिक जानकारी के लिए या सबसे बड़ी अवधारण अवधारण के लिए संवाद की कला। इसमें क्या है कि कम समय में आपको ज़्यादा जानकारी पूछनी चाहिए, यानी कि टाइम कम में आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी टीचर से पूछनी चाहिए, मतलब कि कम समय लेना चाहिए। होता है प्रतिधारण का नियम। आवश्यकता का नियम, केवल प्रशिक्षक के एजेंडे के साथ आगे बढ़ने के बजाय दर्शकों की ज़रूरतों का जवाब देना सीखें। यानी कि प्रशिक्षक के एजेंडे, आप ये ना सोचें कि आपको सिर्फ पढ़ना ही है, आप ये देखें कि बाकियों की, यानी कि दर्शक मतलब कि बाकी जो छात्र है उनकी ज़रूरत का, उनकी ज़रूरत क्या है, उस हिसाब से आप क्वेश्चन पूछें। यानी कि जो आपके विषय से संबंधित है, जो आपको आवश्यक लगता है, आप उतना ही पूछें। पुनरुद्धार का नियम, अपने जीवन के हर क्षेत्र में संचार के लिए मजबूत आधार बनाना सीखें। इसमें क्या है कि पुनरुद्धार का नियम क्या है कि जीवन के हर क्षेत्र में, यानी कि जीवन के आपके जो भी क्षेत्र है उसमें संचार के लिए एक आप मजबूत आधार बनाइए। ठीक है, यानी कि आपको लाइफ में कई जगह पे, लाइफ में कई हिस्से में आपको जो संचार आपके काम आएगा, तो इसको आप मजबूत बनाना चाहिए। यानी कि जो आप सीख रहे हो तो आपको वो आपके सारी ज़िंदगी में काम आएगा, संचार आपके जीवन के हर क्षेत्र में काम आएगा, जिसे आपको एक मजबूत आधार बना के चलना होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये फ्रेंड्स ये था आज का लेक्चर। तो मुझे आशा है कि आज को ये आपको लेक्चर पसंद आया होगा। अगर video अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। तो मिलेंगे अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद, THANKYOU, JAI HIND.